Hello everyone, welcome to my YouTube channel Accountancy by Akash Kaushik. आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Past Adjustment के क्वेश्चन नंबर 6 के बारे में। Question 6 आप यहाँ देख रहे हैं। Question 6 आपको दे रखा है कि R and S are partners in a firm sharing profits and losses in three ratio two. R और एस पार्टनर हैं और प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं वो थ्री रेशियो टू में। देयर रिस्पेक्टिव फिक्स्ड कैपिटल, अब देखिए फिक्स कैपिटल है तो करंट अकाउंट ओपन होगा। उनकी कैपिटल दे रखी है one rupees ten lakh R की कैपिटल है और फिफ्टीन लाख एस की कैपिटल है। The partnership deed provided the following: interest on capital at the rate 10% per annum, interest on drawing at the rate 12% per annum. During the year ended 31st March 2019, R's drawing were rupees 1000 per month. R ने पर मंथ कितने पैसे विड्रॉ किए? 1000 पर मंथ विड्रॉ किए। Drawn at the end of every month, महीने के आखिर के अंदर, हर महीने के आखिर में उसने पूरे साल भर कितना पैसा विड्रॉ किया? 1000 पर मंथ। फिर देखा है S, S drawing were 2000 per month. जो एस है उसने कितने पैसे विड्रॉ किए? 2000, वो भी हर एक महीने के, कब? In the beginning of every month, महीने की शुरुआत में, हर महीने की शुरुआत में 2000 रुपये उसने विड्रॉ किए, पूरे साल भर विड्रॉ किए। After the preparation of final account, final account बनाने के बाद इट वाज डिस्कवर्ड डैट, ये पता लगा interest on R's drawing was not taken into consideration, यानी कि हमसे गलती सिर्फ क्या हुई, हमने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग में भी सिर्फ आर की ड्राइंग को लिखना भूल गए, यानी कि आर की ड्राइंग जो थी, आर से जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का पैसा था वो फर्म ने चार्ज करना भूल गई। एक ही गलती हुई है, आपको बताया गया है फर्म से एक गलती हुई या 1000 गलती, आप सिंगल जर्नल एंट्री का स्पेस छोड़ते हैं। यहाँ दे रखा है पास नेसेसरी एडजस्टिंग एंट्री, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले जर्नल एंट्री की जगह छोड़ेंगे। आप यहाँ देखेंगे, यहाँ मैंने आंसर 6 लिख के एडजस्टमेंट एंट्री या फिर आप यहाँ जर्नल एंट्री भी लिख सकते हैं। और मैंने आपको बताया है आपसे एक गलती हो या 1000 गलती हो, सिंगल जर्नल एंट्री ही पास होगी। तो हमने फॉर्मेट बना दिया जर्नल एंट्री का, date, particular, L F, debit, credit. इतना करने के बाद आप करेंगे वर्किंग। वर्किंग नोट के अंदर आप लिखेंगे सबसे पहले calculation of interest on R's drawing, जो हमसे गलती हुई है उसको। और आपको पता है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का फॉर्मूला क्या होता है, ड्राइंग इनटू में रेट इनटू में टाइम। इतना बनाने के बाद नेक्स्ट पर आप बनाएंगे एडजस्टमेंट टेबल।
नेक्स्ट पेज पे आप क्या बनाएंगे, Adjustment टेबल। ठीक है, वो सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। पहले आप देखते हैं कि हमसे जो गलती हुई है, गलती क्या हुई है हमसे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की, जो आर की ड्राइंग को आपने रिसीव करना फर्म भूल गई। अब गलती को ठीक किया जाएगा तो रिसीव करेंगे। तो ये देखेंगे आखिर interest on R drawing calculate कितना होता है। ड्राइंग पर ली जाएगी कि आखिर आर ने पूरे साल भर कितना पैसा विड्रॉ किया। अब आप यहाँ ध्यान देंगे कि अगर वो one thousand rupees per month withdraw कर रहा है तो एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह महीने होते हैं। तो वन थाउजेंड को आप ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे यहाँ पे आ जाएगा ड्राइंग आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड। ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे rate, rate interest on drawing का रेट देखा है twelve percent per annum. Per annum है तो टाइम कंसिडर किया जाएगा, तो ट्वेल्व अपॉन में हंड्रेड। अब टाइम देखेंगे कब पैसा विड्रॉ किया इसने, उसने पैसा विड्रॉ कब किया है, at the end of every month, महीने की आखिर में, हर महीने की आखिर में पैसा। और मैंने आपको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का जब टॉपिक करवाया था तो आपको सारी चीज़ें बताई भी थी। अगर एट दी एंड है तो कितना टाइम लिया जाएगा, इन दी बिगिनिंग है तो कितना लिया जाएगा। एट दी एंड में आप टाइम लेते हैं फाइव पॉइंट फाइव मंथ्स, डिवाइड करेंगे आप ट्वेल्व से, यहाँ से ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का पैसा जो आज से लेना है वो कितना पैसा लेना है, सिक्स सिक्सटी। ठीक है, इतना करने के बाद हमें ये पैसा रिसीव करना है। इसके बाद नेक्स्ट पेज पे जो आपने बनाया हुआ है, क्या बनाया हुआ है, Adjustment टेबल। अब Adjustment टेबल के अंदर आप प्रॉपर से अच्छी तरीके से बनाएंगे, Adjustment टेबल लिखेंगे, पर्टिकुलर, फिर पार्टनर के नाम, पार्टनर के नाम क्या है, आर एस, फिर लिखेंगे आप आर एस और फर्म, डेबिट क्रेडिट आप सभी के नीचे लिख देंगे। आपको पता है Adjustment टेबल में सिर्फ वही चीजें आती हैं जो फर्म से गलतियां हुई हैं, जैसे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, तो आप यहाँ लिखा जाएगा, आप यहाँ लिखेंगे interest on drawing, interest on drawings लिखेंगे आप। और ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग का पैसा चार्ज करना था, अगर आप किसी से पैसा रिसीव करते हैं तो उसके डेबिट साइड में आता है, और किसी को देते तो उसके क्रेडिट में। अब हम ये पैसा फर्म से आर से रिसीव कर रहे हैं तो उसके डेबिट साइड में लिखेंगे कितना पैसा, सिक्स सिक्सटी। आर से ये पैसा मिलेगा, किसको मिलेगा ये पैसा, फर्म को। फर्म को कोई भी चीज़ मिलेगी तो उसके क्रेडिट साइड में लिखेंगे, कितना आ जाएगा, सिक्स सिक्सटी। और कोई गलती हुई नहीं है तो सीधा देखेंगे फर्म का टोटल, फर्म की कौन सी साइड ज़्यादा है, क्रेडिट साइड, तो इसमें टोटल लिख देंगे। और हमारी डेबिट साइड कम है। और मैंने आपको बताया है कि फर्म की अगर कौन सी डेबिट साइड अगर कम है तो फर्म को क्या हुआ है, प्रॉफिट, और अगर क्रेडिट साइड कम होती तो फर्म को क्या होता है, लॉस। पर हुआ क्या है, फर्म को प्रॉफिट। तो हमें लिखेंगे हम लिखेंगे कि हमारी कौन सी साइड कम है, डेबिट साइड कम है, और वो कितनी कम है, 660। तो फर्म को क्या हो गया, प्रॉफिट। तो यहाँ लिखा जाएगा प्रॉफिट शेयर, और प्रॉफिट शेयर होगा किसमें, पार्टनर्स में, ठीक है। और पार्टनर्स को अगर प्रॉफिट का पैसा मिलेगा तो उनके क्रेडिट साइड में। तो प्रॉफिट हुआ है 660। अब 660 को हम बांटेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे थ्री रेशियो टू में। जब आप इसको थ्री रेशियो टू में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो आपका आ जाएगा, आर का शेयर आ जाएगा 396, ठीक है, और यहाँ आ जाएगा आपका एस का शेयर 264, ठीक है। इसके बाद आपको पता है, आप चेक करते हैं कि पार्टनर की कौन सी साइड ज़्यादा है। आर की डेबिट साइड है 660 और क्रेडिट साइड है 396। तो आप देख लेंगे यहाँ पे कौन सी साइड ज़्यादा है, आपकी डेबिट साइड ज़्यादा है। और ये डेबिट साइड क्रेडिट साइड से कितनी ज़्यादा है, 264। यहाँ पे तो चेक करने की ज़रूरत नहीं है, हमारी क्रेडिट साइड ज़्यादा है और कितनी ज़्यादा है, 264। आप क्या करेंगे, इसे पुट कर देंगे जर्नल एंट्री में। और ये भी देखिए बहुत ही आसान है। डेबिट में आप क्या लिखेंगे, आर, और क्रेडिट में आप क्या लिखेंगे, एस। बस आप ध्यान दें, यहाँ पर आप कैपिटल नहीं लिखेंगे, यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, करंट अकाउंट। क्यों? क्योंकि आपके पार्टनर्स की कैपिटल क्या है, फिक्स, ठीक है। तो आप यहाँ लिखेंगे जर्नल एंट्री के अंदर ये सारी चीज़ें लिख दी जाएंगी। तो यहाँ देखेंगे डेट, क्वेश्चन के अंदर आपके पास डेट तो है ही नहीं, अब डेट नहीं है तो आप सीरियल नंबर लिख देंगे और एंट्री होगी आपकी R's current account debit to, credit में लिखा जाएगा एस करंट अकाउंट, ठीक है, और अमाउंट कितनी आ जाएगी, 264। तो यहाँ डेबिट में लिखेंगे 264 और यहाँ क्रेडिट में भी आप लिखेंगे 264। फिर नरेशन लिखी जाएगी बीइंग एडजस्टमेंट एंट्री मेड। इस क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.